So hello guys welcome to my YouTube channel Ritik technical support. इस वीडियो में हम आपको बताएंगे आईफोन 11 सीरीज़ में एप्लीकेशंस अगर इंस्टॉल ना हो आपके ऐप स्टोर से तो कैसे आप यह प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट करेंगे। ओके, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लेना है। तो जब आपको इस टाइप की अगर प्रॉब्लम आती है, ऐप स्टोर से ऐप इंस्टॉल नहीं होती है, तो फर्स्ट ऑफ ऑल तो आप अपने आईफोन 11 सीरीज़ की सेटिंग्स में जाइएगा, देन आपको जनरल पे क्लिक करना है, स्क्रॉल करें और आपको शट डाउन पे क्लिक करना है। ठीक है, शट डाउन करें फिर ऑन करें, काफ़ी चांस है कि आपकी प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। अगर ये तरीका काम नहीं करता तो सेकंड आपको जनरल में ही ट्रांसफ़र और रीसेट आईफोन पे क्लिक करना है, रीसेट पे क्लिक करें, देन आपको फर्स्ट ऑप्शन शो करेगा रीसेट ऑल सेटिंग्स का। सिंपल आपको अपने आईफोन 11 सीरीज़ की जो ऑल सेटिंग्स होती है उसे रीसेट करना है। जैसे ही आप इसे रीसेट करेंगे, जो भी गलत एक्टिविटी हुई होगी सब कुछ डिफ़ॉल्ट हो जाएगा, देन आपकी प्रॉब्लम भी फिक्स हो जाएगी। ठीक है, तो सिंपल आपको यह मेथड का यूज़ करना है। ओके, सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Jai Mata Di.